नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल धन्राज शॉर्ट हैंड अकेडमी स्टानो क्लासेस में दोस्तों आज का हमारा डिक्टीशन है हिंदी अशुलिपी शुर्ट लेकन डिक्टीशन ओपी शुकला आईटी हिंदी डिक्टीशन गती असी शब्त प्रतिवनाट स्वाई स्टार्ट करें डिक्टीशन पांस सेकेंड बाद स्टार्ट मान्यवर जिस विशय पर चर्चा हो रही है उस विशय का हमारे देश के जन जीवन से हमारे देश के लोकतंत्र से और हमारे देश की कानून और व्यवस्था से सीधा संबंद है विराम यही कारण है की आजादी के बाद और आजादी के पहले इस विशय पर हमारे देश के जो राज नितिग्य और शिक्षा शास्त्री हैं जो इस विशय में रुची रखते हैं और मान्यवर जो हमारे देश के प्रशासक रहे हैं उन सबने समय समय पर हमारी जो शिक्षा पद्दती है उसमें अमूल चूल परिवर्तन की पहल की है विराम इस विशय के बारे में काफी गंभीर चिंतन हुआ है आज भी अगर हम इस इस्थती पर विचार करें कि हमारे देश में शिक्षा पद्दती का क्या प्रभाव है तो हम देखते हैं कि चारों और हमारे जितने भी विश्व विद्याले हैं वे बंद हैं सब जगह जगडे हो रहे हैं यहां तक कि विश्व विद्यालेओं में हिंसा और नाना प्रकार के जगडे फैल रहे हैं और ऐसा लगता है कि ये शिक्षा के मंदिर नहीं हैं बलकि हिंसा और उपद्रव के इस्थान बन गए हैं विराम मैं नहीं मानता हूँ कि इसमें विद्यार्थियों की गल्ती है यह हमारी शिक्षा पद्दती का दोश है विराम इस प्रकार की शिक्षा पद्दती में सुधार होना ही चाहिए इस प्रकार की व्यवस्था हमारे देश के हित में नहीं हो सकती है और उसी का यह कारण है कि शिक्षा पद्दती में परिवर्तन के बारे में हमारे यहां गंभीर चिंतन हो रहा है वर्तमान शिक्षा पद्दती अंग्रेजी राज्य की देन है लौड मैकाले ने हमारे देश में जिस प्रणाली को चालू किया था उसी का थोड़ा बहुत रूप आज भी मौजूद है 1968 में पिछले शासन ने शिक्षा की एक राश्ट्रिय नीती की घोशना की थी और यह निश्चे किया था कि उसमें समय समय पर सुधार और परिवर्तन होता रहेगा विराम आज मांग बड़े जोरों से है की हमारी एक निश्चेत राश्ट्रिय नीती शिक्षा के संबंध में होनी चाहिए विराम राश्ट्रिय नीती की घोशना होनी जरूरी है मैं यह कहना चाहूंगा की राश्ट्रिय नीती की घोशना होने के पहले उसका सीथा संबंध जिन लोगों से है जिनका जिक्र मैंने उपर भी किया है संसत और जो शिक्षा से संबंधित छेत्र के लोग हैं उनके विचारों को सुनने के पश्चात ही इस पद्दती को लागू करना चाहिए क्योंकि शिक्षा पद्दती एक नाजुक विशय है और इसमें सुधार करने की काफी गुंजाईश है विराम सुधार के परिणाम अच्छे निकलने चाहिए इसलिए बहुत सोच समझ कर नीती निर्धारित की जानी चाहिए विराम तो दोस्तो यह थी है मारी आज की ओपी शुक्ला की एक टी एक डिक्टिशन जो कि असलिए शब्द प्रतिमेंट की करती इस बोली गए थी आश्या करते हैं आप सभी कोई डिक्टिशन कर संदाएगी तो प्लीज कमेंट बाक्स में कमेंट करें सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक शेयर करें धन्यवाद